Hi honey bees, welcome to coffee bee. बात करेंगे टैटू के एक पुराने ब्लॉग के बारे में, Jahan पर दोनों माँ बेटी बैठी है और खूब अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रही है। देखो मैं पूरा बता दूंगी, वो देखने जाने की जरूरत है नहीं, ठीक है, कि क्या था क्या नहीं। देखो रसगुल्ली जो है उसको जानबूझकर है ना gutka king के परिवार को सुनाना था, तो पूछते अम्मी आपको कैसा दामाद चाहिए, तो Sharmili ji कहती है कि भाई जैसा होना चाहिए। तो रसगुल्ली बोलती है मैम इतनी तो मैं एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकती हूँ अम्मी, लेकिन हाँ ऐसा है कि थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, वैसा है होना चाहिए, इतनी तो मैं एक्सपेक्टेशन नहीं कर पा सकती हूँ अम्मी। क्योंकि रसगुल्ली को पता था कि भाई जो आदमी जो gutka king है वो शादी के लिए भी उससे पैसे ले रहे हैं बारह लाख रुपए, वो भाई जैसा तो कैसे होगा। खैर भाई जैसा ही है वैसे तो, भाई ने भाई ने भाभी को भाभी से पैसे लेता था भाई, है ना, स्टार्टिंग में, जब तक भाई खुद के पैर पे खड़ा नहीं हो पाया। खैर खुद के पैर पे खड़ा होना ही तीस के बाद सीखा, ये अलग बात है, लेकिन फिर भी भाई भाभी से पॉकेट मनी लेता था, भाई जो है भाभी के दम पे पूरे परिवार को ले आए। तो वैसे ही gutka king तो गुण तो मिल रहे थे भाई, भाई पूरे परिवार से जो है भाभी भाभी के पैसों से गिफ्ट दिलवाता था, सेम गुटकू भी करता है। लेकिन बात यह है कि भाई भाभी ने जो इन्वेस्टमेंट है वो सोच समझ कर नहीं की कहीं पे भी। gutka king ने भाई दिमाग लगा के हर जगह पे अच्छी खासी सही जगह पे इन्वेस्टमेंट करी है, तो भाई के साथ गुण तो मिल रहे थे, लेकिन टाटू को अच्छे से पता था कि भाई आने वाले फ्यूचर में वो घर जमाई बनेगा, काम धंधा कुछ करेगा नहीं। अब देखो जितने भी हैं ये ना, मक्खी मकड़ी हो गई या टाटू हो गई, रसगुल्ली, गुटका हो गया, Sharmili ji हो गई या खाला वाले, सबसे जितने भी लोग हैं ना, पिज्जा नान सब, अगर मुझे कम प्रॉब्लमेटिक लगता है ना, आपको शौक लगेगा कि कौन लगता है, जनाब। कैसे? देखो जनाब मैन चाइल्ड है, मैन चाइल्ड किसने बनाया पता है? उसके आसपास की औरतों ने तारीफ करती रहती छोटी छोटी चीज़ों, बेयर मिनिमम जो जनाब करते तो अप्रिशिएट करने लग जाती सबकी सब पहले से ही। तो जनाब जो है फूला फूला सा रहता है। दूसरी साइड अगर देखी जाए जनाब की, तो उसने अपने परिवार की जो है ना ज़िंदगी बदल के रख दी। कैसे? हाँ, मैडम के थ्रू स्टार्टिंग में उसने करा कि भाई जब वो काम धंधा नहीं करता था, मैडम शो कर रही थी, वो पैसा कमाती थी, तब जनाब जो है मैडम के पैसों पे सब चीज़ें करी थी, फैमिली को ले आया तो मैडम के पैसों पे। लेकिन एक वक्त के बाद ये गुटका जितना निकम्मा है ना उतना मुझे कोई नहीं लगता। गुटका और टाटू, टाटू भी निकम्मी है, मैडम ने भी अपने टाइम पे मेहनत करी है, लेकिन प्रॉब्लमेटिक वो भी कम नहीं है। टाटू की भी बड़ी बहन है वो, मैडम तो भाई महा प्रॉब्लमेटिक है। Sharmili ji भी है, सबके बारे में मैं बात करूंगी, लेकिन जनाब के बारे में बात करती हूँ कि उसने अपने परिवार की ज़िंदगी बदल के रख दी। एक साइड से देखा जाए तो उसने हाँ परिवार का सोचा, हाँ अब उसका बच्चा हो गया तो भाई एक वक्त के बाद तो बीबी को अटेंशन नहीं दिया, उसका बच्चे से तो लगाव होगा ही, तो थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस आ गए। लेकिन अब तक जितना देखा गया, जितना उसने वो करा, दिखावा करता है, सब करता है, बट लेस प्रॉब्लमेटिक जनाब ही लगते हैं कि भाई उसने अपने परिवार का सोचा, माँ बाप का है ना, माँ बाप, और उसको विश्वास भी नहीं है अपने पापा को, इसलिए वो रखता है क्योंकि उसको ये Sharmili ji या टाटू पे विश्वास नहीं है कि आधी आधी रात तक जागते रहते हैं और जितने उनके पापा को स्ट्रोक वगैरह आ गए वापस से हो सकता है, जिस वजह से उनको ट्रस्ट नहीं है जनाब को, तो पापा को जो है भाई अपने साथ ही रखता है। ये जो महा प्रॉब्लमेटिक बाकी लोग, ये जो रसगुल्ली है, रसगुल्ली तो सबसे नहीं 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 नहीं, मोटर लाफी का और रसगुल्ली में कंपटीशन है तगड़ा भाई, मोटर लाफी का आगे ही रहेगी रसगुल्ली से फिर भी। लेकिन ये जो टाटू है उसको अगर देखो ना, उसका काम क्या है, मेन मेन क्या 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 है उसका, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ठीक है। इंस्टाग्राम पे वो जो प्रमोशन करती है, स्टोरीज लगाती है, तो उसका इसका पैसा मिलता है, प्लस मुफ्त में प्रोडक्ट मिलते हैं। छोटे छोटे जो स्मॉल बिजनेसेस रहते हैं ना, अब स्मॉल बिजनेसेस रहते हैं मतलब पैसा कम नहीं मिलता है। स्टोरी लगाने का भी, जब आज से मान लो दो तीन साल पहले वो स्टोरी लगाने का पाँच हज़ार रुपये लेती थी, तीन साल पहले। आज के टाइम पे वो चार्ज करती हो कि पंद्रह से बीस हज़ार तक, ठीक है, पंद्रह से बीस हज़ार खाली स्टोरी शेयर करने का। हाँ, स्टोरी शेयर की, कपड़े ऐसे टांगे और शेयर कर दिए, पंद्रह हज़ार बीस हज़ार आ गया पैसा, ठीक है। और प्रोडक्ट तो मुफ्त में मिल ही रहा है, ये हो गया। लेकिन ये जो औरत है टाटू, ये हमेशा अपने काम को लेकर रोती रहती है, फ्रेंड्स इतनी अनबॉक्सिंग करनी है, फ्रेंड्स ये पार्सल खोलना है, फ्रेंड्स ये करना है, फ्रेंड्स देखिए ना कितना काम होता है। मतलब ज़िंदगी में कुछ नहीं करा इसने। ये जो फेम मिली है ना, ये भाई भाभी के चलते मिले कि भाई ये जो जनाब जो है उनकी बहन है और मैडम की ननद है। आज भी मैडम की ननद के नाम से ही जाना जाता है, चाहे मैडम को बिरयानी वाली बोला जाए वो बात अलग है, लेकिन इसको तो मैडम की ननद के नाम से ही जाना जाता है। लेकिन इतनी ज़्यादा अनग्रेटफुल है ना, हमेशा कंप्लेन करती है कि फ्रेंड्स इतना काम है, फ्रेंड्स उतना काम है। चार साल में इसने देखो क्या से क्या कर लिया, फाइव बी एच के बना लिया, टू बी एच के दहीसर में, थ्री बी एच के जो है अपना मीरा रोड में, फिर गांव में जो है ज़मीन खरीद ली, गाड़ियाँ खरीद ली दो दो। देखो ये अच्छी बात है, मुझे किसी लड़की से जलन नहीं होती, या आ जाएंगी तुझे बड़ी जलन। भाई कोई अगर लड़की आगे बढ़ रही है तो मुझे मुझे तो भाई खुशी होती, चाहे वो है चाहे कोई भी लड़की आगे बढ़े अपने दम पे, अगर अच्छी बात है, वो बात खराब नहीं है। लेकिन अपने काम को कोसना, इसमें कुछ नहीं करना है, एडिटिंग करनी है फ्रेंड्स, एडिटिंग करनी है, तो भाई तुम्हारे यहाँ पे लोग टिकते क्यों नहीं है ना? तुम्हारे घर पे कोई टिकता है ना जनाब मैडम के यहाँ पे, क्यों भाई? ऐसा कौन से तुम्हारे राज जो है वो जान जाएंगे जिस वजह से तुम लोग टिकने नहीं देते हो, है ना। और एडिटिंग करनी है, एडिटिंग करनी, एडिटिंग करने में चार साल से ये कर रही है। कोई भी इंसान अगर रोज़ एडिटिंग करेगा ना हर दूसरे तीसरे दिन, और वो भी वो बेसिक से सॉफ्टवेयर में, चलो भाई प्रीमियर प्रो में करता था, प्रीमियर प्रो में भी अगर आप कर रहे हो ना हर दूसरे तीसरे दिन, तो आपको पंद्रह बीस मिनट का काम, पंद्रह बीस मिनट का। हाँ, लेकिन अगर आप जेन्युइन चीज़ें दिखाना चाहो तो आपको फिर इसका तो ऐसा ही है ना कि भाई यहाँ पे आइडल नहीं दिखेंगे, वो सब पार्ट ट्रिम आउट करना रहता है, छोटी छोटी बातें जहाँ पे कुछ बोल दिया तो वो कट लगा देना पड़ता है, जिस वजह से लोगों को सब ऐसा ही लगे ना गुड्डी गुड्डी दिखना चाहिए सब, तो सब पार्ट ट्रिम आउट करना पड़ता है, तो उसमें टाइम लगता है। और अगर किसी और को हायर कर लिया तो उसको सब पता चल जाएगा कि देखो ये तो दिखाते कुछ और है ऐसे, जिस वजह से ये लोग टिकने नहीं देते। अब जो चंगू मंगू है ना भाई, वो तो उसके इतने वफादार इतने वफादार है कि पूछो मत। वो गरम काड़ा अंकल चंगू मंगू, उनको पता है कि ये कहीं जाने से रहे और वो राज कभी खुलने नहीं देंगे कोई सा भी, तो उन पे उनको ट्रस्ट है। बाकी bhalu appy के उधर कोई टिकता नहीं है।
bhalu appy के वहाँ पे ना तो कुक टिकती है, ना उसके उधर जो है साफ सफाई करने वाले टिकती है, ना एडिटर टिकता है, ना कोई टिकता है, ना ड्राइवर भी टिकता है ना। तो bhalu appy पता नहीं क्या उसको इतनी ज़्यादा इनसिक्योरिटीज है यार, क्या डर है कि पता चल जाएगी लोगों को, है ना, जिस वजह से bhalu appy किसी को टिकने नहीं देती। और भाई खाना बनाने वाली <laughs> लेडीज़ आती थी, अब वहाँ पे भी लड़का ले आए ये लोग, क्योंकि लेडीज़ तो भाई चुगलियाँ कर देती, उसको ये डर था कि भाई मतलब उसको ऐसी मानसिकता है ना कि औरतों के पेट में बातें नहीं टिकती, जैसे जनाब हमेशा कहते। तो bhalu appy की ऐसी मानसिकता होगी कि भाई औरतें जो आती है काम करने वाले वो तो बता सकते हैं, जिस वजह से उन्होंने अभी जो खाना बनाने वाले वो भी तो लड़का है, है ना, इरशाद, तो उसको ले आए। तो भाई क्या ऐसा राज है bhalu appy जो आप एडिटर भी हायर नहीं करते और काम वाले बदलते रहते हो, पता नहीं क्या है bhalu appy का फंडा। लेकिन मैं बात ये कर रही थी कि अगर आपका कुछ वो काम है तो आप उसको लेकर इतना रोना गाना कर रहे हो, ऐसा तो है नहीं आप कोई पहाड़ खोद रहे हो। भाई बेसिक सी बेसिक से सॉफ्टवेयर पे एडिटिंग करनी है, और वो सॉफ्टवेयर कौन सा है भाई, कोई प्रीमियर प्रो नहीं है, कुछ वो नहीं है कि एक फाइल जो है आपको यहाँ से इस डिवाइस से उस डिवाइस में जो है ट्रांसफ़र करनी है, फिर अच्छे से आपको वॉइस जो है वो अपनी एडिट करनी है, फिर इफेक्ट लगाने, तो ऐसा तो कुछ है ही नहीं। टॉप नॉच एडिटिंग एडिटिंग है ही नहीं, बेसिक सी एडिटिंग है, क्लिप्स को क्लिप्स को क्लिप्स के साथ जोड़ो, फिर वो जो है उसको पार्ट को ट्रिम आउट करो, हो गया। भाई ऐसा दिखाती है जैसे पता नहीं कौन सी बहुत बड़ी जो है ये बहुत बड़ी अकाउंटेंट हो, सी ए हो, जैसे उस टाइप की नखरे दिखाती है। एक्चुअली ये ना अपने ससुराल वालों को या तो अपने कुछ दोस्तों को ऐसा दिखाना चाह रही है कि एडिटिंग बहुत टफ चीज़ है। भाई टफ नहीं होती, अगर आप चार साल से लगातार एडिटिंग करते हो आए हो और अभी भी नहीं आए तो भाई कुछ नहीं हो सकता आपका, है ना। अच्छा जी, तो मैं ये बात कर रही थी कि प्रॉब्लमेटिक लोगों की। अब गुटका भाई आते हैं। गुटका भाई तो महानिकम्मा भाई साहब, महानिकम्मा, मतलब ये आदमी में पता नहीं क्या, अभी प्यार तो अंधा ही होता है, ये बात भी सही है, लेकिन कैसे इतना अंधा कैसे हो सकता है ना। वो आदमी कमाता है ना, उसने कभी कमाया पहले माँ बाप का, अभी इसकी जो है भाई वो देखो इक्वलिटी वगैरह ठीक है, लेकिन घर के काम में भी तो इक्वलिटी होनी चाहिए। वो तो घर के काम भी नहीं करवाता, हाथ भी नहीं बटवाता कुछ भी उसको। मुझे तो वो आदमी तभी समझ आ गया, उसको बेसिक सा एक काम इसने सौंपा था कि एडिटिंग में हेल्प करना और मेरे जो है वीडियो शूट करने में हेल्प करना। बंदे ने एडिटर तीसरे चौथे दिन रखवा दिया था कि उसको काम ना करना पड़े। मतलब इतना आलसी कोई कैसे हो सकता है। और अभी भी जो है ना इस उसका फंडा क्लियर है कि भाई लेविश लाइफस्टाइल जीनी है, बाकी किसी से कुछ उसको इमोशनल अटैचमेंट नहीं है, चाहे माँ बाप हो चाहे bhalu appy हो। bhalu appy के भाई पैसे है बहुत सारे, जिस वजह से bhalu appy से अभी है ना मेरी भालू मेरी भालू और हेटर्स को जवाब देना वगैरह वगैरह कर रहे हैं, वरना कोई bhalu appy से भी लगाव नहीं है गुटका भाई को, ठीक है। गुटका भाई देखो फटाफट फटाफट काम करवा रहे, जिसके दिमाग में चोर रहता है ना वही इतना जल्दी सब चीज़ें करवाता है। फटाक से उसने जो है अपने फार्म हाउस पे रूम बनवा लिया, फटाक से जो है वो रिनोवेशन करवा लिया, फटाक से कार ले ली, फटाक से वहाँ पे ज़मीन भी ले ली। अब ज़मीन में भी शेयर तो होंगे ही ना, इसके शेयर्स होंगे ही, फोर्टी परसेंट ही सही लेकिन होंगे। अब भालू के नाम पे है ना, लेकिन जो उसका पति है वही नॉमिनी होगा ऑफ कोर्स। तो गुटका बहुत तेज है भाई, तुरंत ये सब काम करवा लिया उसने अपने। देखो अभी भी बहुत सारी बातें हैं जो कि इसके बाद की पॉडकास्ट में, you know जो पिज्ज़ा नान खाला ये मैडम मक्खी ये सब के बारे में बाद में, लेकिन मेन टॉपिक है अभी अपना ये शर्मिली जी और टाटू जो है दोनों बैठ के बात कर रही थी कि अम्मी आपको कैसा दामाद चाहिए। तो शर्मिली जी बोलती है भाई जैसा, तो बोलती है वो तो मैं इतना ज़्यादा तो एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकती। तो भाई उसने सात साल तक you know आओ गोलू तुम्हारा मुंह गिला कर लूँ तो वो कर रखा है, तो उसको पता ही होगा ना कि गुटका भाई जो है जनाब की पैर की धूल बराबर भी नहीं है। जनाब जनाब देखो बेस्ट हस्बैंड नहीं है ये तो मैं कहती हूँ, लेकिन वो एक अच्छा बेटा ज़रूर है। ये देखो चाहे पसंद करो ना करो वो अलग बात है, लेकिन जनाब एक अच्छा बेटा है बिल्कुल है वो। जहाँ पे गुटका भाई को तो घर जमा ही बनना था, तो bhalu appi को पता था कि भाई इतना तो नहीं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ मैं। अच्छा फिर दूसरा क्वेश्चन पूछती है कि अम्मी आपको अमीर और गरीब से फ़र्क पड़ता है क्या, क्योंकि उसको पता था कि गुटका भी यही तो कंगाल है, तो अमीर गरीब का भी पूछना पड़ेगा। और अम्मी से भी ज़्यादा मेन गुटका का परिवार, दूसरा ऑडियंस को कन्विंस करना कि देखो भाई हमारा तो ऐसे ही माइंडसेट है, हमारा तो ऐसे ही पहले से था, क्योंकि उसके दो तीन महीने बाद gutka king का जो है इंट्रोडक्शन कराया था जनाब ने। तो रसगुल्ली ये दिखाना चाहती थी ऑडियंस को कि मुझे तो पहले से ऐसा ही पति चाहिए था। अच्छा जी शर्मिली जी ने जो जवाब दिया था, बोलती है कि लड़का चाहे अमीर हो गरीब हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लड़के को गुण अच्छे होने चाहिए, क्या फ़ायदा अगर अमीर हो और गुण अच्छे ना हो तो, और गरीब हो और गुण अच्छे हो तो बहुत अच्छी बात होती है। आप बहुत अच्छे गुण थे गुटका भाई के, गुटका खाते थे, लाल लाल दांत थे। शादी जब हो रही थी ना मुझे इतनी हंसी आ रही थी, कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे कि किसके चक्कर में पड़ गई, ये तो गुटखा बाज आदमी है, काले काले दांत, सच में जो काले पड़ गए थे एकदम अजीब से, मतलब रेड भी नहीं, एकदम काले काले धब्बे थे दांत पर। तो सब लोग कमेंट सेक्शन में लिख रहे थे कि ये कौन है भाई, किससे शादी कर ली, ये तो गुटखा खोर है। अब फिर जो है गुटखा भाई ने खुद ने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हूँ मैं gutka king. इससे बड़ी मज़ेदार मैं एक बात बताती हूँ, इसके ना खालू आए थे, ठीक है, ये जो पेटी खाला है ना उसके पति, तो देखो उसकी मैं शॉर्ट्स में मैंने बनाई है, मैं इंस्टाग्राम पे अपलोड कर दूंगी क्योंकि यहाँ पे स्ट्राइक का इशू रहता है और रसगुल्ली और सब जो है निगाह डाल के बैठे रहते मेरे पे। तो वो खालू जो थे आए थे, और ये इस बंदी ने ना पब्लिक प्लेटफॉर्म पे सबके सामने, उसके बच्चों के सामने, उसकी बीवी के सामने उसकी इंसल्ट करी थी, उनको एकदम अनकंफर्टेबल फील कराया था ये बोलकर कि फ्रेंड्स गुटखा मामा जो है क्या यार खालू जो है वो गुटखा खाते हैं, आप प्रॉमिस करो कि अगली बार आओगे गुटखा नहीं खा। तो बेचारे जो खालू थे एकदम एम्बेरसमेंट उनको फील हो रहा था, उसकी खाला को एम्बेरसमेंट फील हो रहा था, उसके बच्चों को एम्बेरसमेंट फील हो रहा था। बच्चे तो खैर छोड़ो, उनको कोई अटैचमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी कि भाई देखो ये तो बेइज्जती करा रहे हैं, देखो मेरे पापा ऐसा ऐसा हो रहा था उन सबको, ठीक है। लेकिन ये नालायक जो है पब्लिक प्लेटफॉर्म पे उसको एम्बेरसमेंट फील करवा भी रही थी।
उसको तो उस टाइम पे पता ही था ना, सात साल से रिलेशनशिप थी कि भाई उसका जो बॉयफ्रेंड है वो gutka king भी तो गुटखा खाता है, उसको पहले समझाओ ना गुटखा ना खाए। लेकिन ये क्योंकि वो बेचारे है ना, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है और वहाँ पे एहसान करे दोनों बच्चों को रखे, तो उसका तो इंसल्ट कर सकते हो। उसकी बीवी को यूज़ करो काम वाली बाई की तरह, जब चाहिए घर लेके जाओ, जब चाहिए यहाँ लेके आओ। तो उनका कोई अपना कोई ओपिनियन नहीं होना चाहिए और अपना कोई स्टैंड खुद के लिए नहीं होना चाहिए। भाई वो कौन है, वो दो लेंगे, आ, आ जाएंगे वापस से, है ना। उसके बाद जो है ना gutka king ने खुद ने एक्सेप्ट करा कि हाँ हूँ मैं gutka king. तब इसका मुंह जो है देखने वाला था कि ये कल को बोल रही थी किसी और को कि गुटखा नहीं खाओगे, प्रॉमिस करो फ्रेंड लोगों को, और खुद का ही पति गुटके बाद निकल गए। तो Sharmili ji जो है बोल रही कि देखो गुण होने चाहिए, दिल का साफ होने चाहिए, तो है ना फ्रेंड्स। अम्मी का मतलब थे दिल दिल साफ होना चाहिए, दांत लाल है तो चल जाते फ्रेंड्स, दिल की बात हो रही थी, दांत की बात नहीं हो रही थी। ओके टाटू। अच्छा जी, फिर Sharmili ji कहती है कि लड़का अपने डिसीजन खुद लेना चाहिए, अपने फैसले खुद करता हो, ऐसा होना चाहिए। अब कुछ समझ आया? समझ आ रहा है? ये इनडायरेक्टली जो है gutka king के परिवार को सुना रहे थे और gutka king को खुद को भी सुना रहे थे कि भाई तुम अपना फैसला क्यों नहीं ले पा रहे हो। क्योंकि टाटू ने खुद ने बताया था, याद है एक जब वो मौदाहा गई थी, वो कार में थे, उसने एकदम गुस्से में उसका असली चेहरा जो है वो एडिटर एडिट करना भूल गया था, तो कि तू तो अपने बाप से बहुत डरता है, तेरे बाप की वजह से ही जो है सात साल शादी नहीं कर रहा था, उसने बोल दिया था, फ्लो फ्लो में बोल दिया था, एडिट करना भूल गए। जिस दिन क्या हुआ था ना, जिस शादी में वो गई थी ना, उसको भाव नहीं दिया था किसी ने, बहुत बन ठन के गई थी, और उसके बाद ना कोई उसको शादी में बुलाता है। वो कुछ है भाई उनकी है ना कहानियाँ हैं बहुत सारी, जिसके चलते कोई बुलाना पसंद नहीं करता है। तो रसगुल्ली ने गुस्से में आकर बोल दिया था कि भाई तू अपने बाप से डरता है, वरना शादी जो है सात साल डिले नहीं करवाता था। तो ये gutka king को सुनाया जा रहा था Sharmili ji एंड रसगुल्ली की तरफ से कि भाई लड़का खुद का फैसला ले, ऐसा होना चाहिए। अब देखो gutka king इसलिए आना कानी कर रहा था क्योंकि पेरेंट्स नहीं मान रहे थे। उनके पेरेंट्स का ये कहना था कि जैसे सुट्टो बेगम है वो अपने पति को लेकर चली गई, उसकी मम्मी जो है अंतिम सांसें ले रही थी तब तक नहीं आने दिया, वैसे सेम मेरे बेटे के साथ होगा, मेरे बेटे को भी लेकर चली जाएगी, घर जमाई बना देगी। सेम हुआ भी है ना, अभी दिख ही रहा होगा आपको कि पाँच दिन रहती है तुरंत ही भाग के आ जाती है यहाँ पे। तो माँ बाप को तो भाई नहीं अच्छा लगेगा ना, उनको तो पता है, उनको उन्होंने सब देख रखा है, तो कैसे ही कोई मान सकता है, और मान भी नहीं रहते। लेकिन फिर जो है ये bhalu appi पहुंच गई। आपको याद होगा जनाब ने एक vlog डाला था कि अब ऐसा मत करना, आप देख लो होगा, और वहाँ पे उसका welcome के लिए भी सब करा है, शर्मिली ने उसके मनपसंद का खाना बनाया है। उसके कुछ टाइम बाद gutka king का इंट्रोडक्शन भी है, तो मुझे लगता है कि उसी बीच वो जो है ना, वो जो धमकी वमकी देना उसी टाइम पे वो गई थी कि वापस आ गई, ऐसा अभी आगे मत करना, देखो कड़ी से कड़ी मिलाओ पता चल जाएगा। तो उस टाइम पे ही मुझे लगता है कि ये सब कांड हुआ होगा और फिर मान भी गए। और बीच में न्यूज़ भी आई थी वहाँ की ना लड़कियाँ, मुझे याद है मैं देखती थी मैं इसके ब्लॉग्स जो है, तो भाई वहाँ मौदाहा की लड़कियाँ जो है ये न्यूज़ देती थी कि भाई इसकी एंगेजमेंट होने वाली है, और लड़के का नाम भी कमेंट सेक्शन में भी बहुत सारी लड़कियों ने ये पहले ही बता रखा था कि ये ही लड़का है, इससे इसकी शादी होने वाली थी। तो इंगेजमेंट भी इसकी होने वाली थी लेकिन नहीं हो पाई क्योंकि gutka king की बहन जो है शायद उनको कुछ ऑब्जेक्शन था, वो मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि एंगेजमेंट क्यों नहीं हो पाई, लेकिन एंगेजमेंट भी होते होते उसकी रह गई थी। सब लोग जा रहे थे और वापस भी आ गए थे, रिटर्न आ गए थे। तो यहाँ तक बातें हो गई थी क्योंकि परिवार मान नहीं रहा था। फिर bhalu appy जो है, जो कि मोम की गुड़िया बनती है, उन्होंने वही धमकी धाक दी कि भाई नहीं शादी कराओगे तो यहीं दम तोड़ दूंगी, ऐसा करके, ठीक है। अब तो पेरेंट्स मान नहीं रहे थे, फिर बोले कि ठीक है कर लो भाई, वैसे भी ये कौन सा इतना ज़्यादा लायक है, इसको हम पाल रहे तुम पाल लियो, है ना, तो कर लिया, ठीक है। अब देखो रसगुल्ले की भी उम्र हो रही थी, ठीक है, थर्टी प्लस ही थी वो, तो स्ट्रॉन्ग डोज तो देना ही पड़ता था, है ना, शादी का प्रेशर तो डालना ही पड़ता था, जिस वजह से ये पूरा वीडियो बनाया गया था। सॉरी टू से था, लेकिन खाली गुटको एंड परिवार के लिए था। अच्छा जी, तो Sharmili ji वापस से बोलती है कि देखो लड़का खुद का फैसला ले, ऐसा होना चाहिए। तो रसगुल्ली कहती है कि फ्रेंड्स बहुत जगह ना ऐसा होता है, देखो Jahan पर हम रहते हैं ना मौदा, वहाँ क्या होता है फ्रेंड्स कि हर चीज़ के लिए जो है माँ बाप के माँ बाप जो है वो फैसले लेते हैं, जिसमें क्या होता है ना लाइफ ख़राब हो जाती है। अब ये देखो उसने क्लियरली बताया था मेंशन करके कि Jahan से हम बिलोंग करते हैं, यानी कि मौदाहा वगैरह, ठीक है। तो चवन्नी के पेरेंट्स को और चवन्नी को सुना रही थी। तो Sharmili ji बोलती है कि ऐसा नहीं कि लड़की हमारी है तो लड़का भी हमारा हो जाएगा। ये चवन्नी के पेरेंट्स के लिए कि वो घर जमाई नहीं बनाएंगे, मतलब लड़की खाली शादी करे तो ऐसा थोड़ी ना कि लड़का हम छीन लेंगे, ऐसा ऐसा। चवन्नी के पेरेंट्स को मैंने बोला ना कि वो उनको डर था कि सेम चीज़ें हो जाएगी वगैरह वगैरह, तो उनको सुट्टो जी जो है वो आश्वासन दे रहे थे कि ऐसा नहीं होगा, आप चिंता ना करो, है ना। बात करना भी नहीं वो शायद से पसंद करते थे, जिस वजह से वीडियो के थ्रू उनको सुनाना पड़ रहा था। तो दुल्हन हमारी है तो ऐसा नहीं है कि लड़का भी हमारा हो जाएगा, वो तो जिसका बच्चा है उसी का रहेगा। अच्छा, फिर रसगुल्ले कहती है अम्मी अगर हम लव मैरिज करें तो हमारा साथ दोगी? तो Sharmili ji कहती है कि बिल्कुल, अगर तुम्हें कोई पसंद है तो हम लव मैरिज करोगी तो हम साथ देंगे, क्यों नहीं देंगे, बस सबका दिल जो है वो भरना चाहिए। भाई आंटी जी किस चीज़ से दिल भरना था आपको, डलती जवान। अच्छा एक बात बताओ, सात साल से रिलेशनशिप है, बहुत बड़ी खिलाड़ी है, मतलब अच्छे से ये सब जानती है। सात साल से अगर रिलेशनशिप में है कोई तो कैसे किसी को पता नहीं चल सकता है? मतलब बातें करती होगी, ऐसे मैसेजेस करती होगी, सब चीज़ें होगी ना, तो कैसे पता नहीं चला? और साथ में ही रहते, बाद में उसने घर लिया Sharmili ji, और सब साथ में ही रहते थे, तो कैसे पता नहीं चला भाई सात साल तक? और ऐसे एकदम गूंगी, एकदम you know मासूम गुड़िया बन रही थी कि आप इजाज़त दोगे साहब, सबको सब पता था, है ना। और जो जन्मदिन की पार्टी में गुटकू क्लियरली दिख रहा है, Jahan पे भाभी और भाई दोनों गए थे वहाँ पे मौदाहा में, ठीक है, गुटकू भाई दिख रहे थे, तो तब भाई भाभी को भी पता था। और भाई को तो शायद नहीं पता होगा क्योंकि भाई अपना काम में बिजी था, और उसने बोला भी था कि मुझे पिछले एक डेढ़ साल से पता है, तो एक साल के अंदर ही जो गुटकू का इंट्रोडक्शन भाई से करा था। लेकिन Sharmili ji को सब पता था। Sharmili ji ने तो जानबूझकर ये शादी होने दी, क्योंकि देखो भाई एक तो जो मौदा है वहाँ पे रिस्पेक्ट चली गई है, तो रिस्पेक्टेड फैमिली में शादी करेंगे तो आना जाना हो जाएगा, bhalu appy का भी आना जाना हो जाएगा। अच्छा जी, उसके बाद Sharmili ji ये कहते हैं कि इसकी बुरी बात ये है कि ये बचपने में बहुत चीज़ें कर जाती, मतलब वो जो धमकी धाक दिया था वो बचपने में कर दिया था, लेकिन लड़के को लड़की को एक दूसरे को आजमाना चाहिए, उसके बाद सब चीज़ें करनी चाहिए, ऐसा Sharmili ji ने बोला था। और वो अपनी समधन को ही भाई सुना रही थी ऐसा ऐसा करके कि नहीं भाई तुम्हारे बेटे को जो है आइसोलेट कर लेगी या नहीं वो जो है घर जमाई बना लेगी। लेकिन फिर भी कैसा लगा मेरा मजाक, ऐसा बोली होगी Sharmili ji. अच्छा जी, सबसे प्रॉब्लमेटिक, चूंकि मैं हमेशा कहती हूँ कि मुझे इनसे क्या दिक्कत है। Sharmili ji क्या कहती है कि हमारे बेटा बहू ने भी जो है लव मैरिज की है, तो अगर ये कर लेगी तो उसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन आजकल क्या होता है ना, लड़कियां जो है वो अपने शोहर से जो है एकदम वो सलीके से पेश नहीं आती, अदब नहीं करती। तो लड़कियां ऐसा मत करो, अपने पति को ज़्यादा परेशान मत करो। अगर आप ऐसा करती हो तो ये अच्छी बात नहीं है। और Sharmili ji कहती है कि आजकल की लड़कियां अदब नहीं करती अपने पति को, बेअदबी से बात करती हो, तो ऐसे बेअदबी से बात मत करो। अच्छा जी, लो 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 शर्मी जी, ये सलाह आप अपनी बेटी को बता देती, वो अपने पति को जो तू तड़ाके से ही बात करती है, है ना। तो ये दूसरों को जो है नीचा दिखाने की ना इन लोगों की बहुत बुरी आदत है। अपने आप को एकदम सर्वोपरि दिखाते हैं और दूसरे लोगों को तो एकदम तुच्छ मानते हैं। भाई खुद तो कर लो, बाद में दूसरों को बड़ी बड़ी ज्ञान की बातें सिखाना भाई है कुछ भी मतलब। और रसगुल्ले कहती है कि लड़कों अपनी बी, बीवी से बहुत ज़्यादा प्यार करो क्योंकि वो अपना सब कुछ छोड़ कर आती। उस हिसाब से तो तुम्हारे पति को प्यार करना ही नहीं चाहिए तुम्हें, क्योंकि तुम तो है ना गई ही नहीं हो, पाँच दिन टिकती हो खाली, वो मायका है तुम्हारा, तो तुम्हारे पे तो ये बात लागू ही नहीं होती है मोहब्बत करने वाली। और गुटकू भाई ने तो भाई, गुटकू भाई का सिंपल फंडा है, पैसा पैसा पैसा। और Sharmili ji कहती है कि लड़का जो है अपना फैसला खुद लेने वाला होना चाहिए। तो रसगुल्ली कहती है कि अम्मी क्या होता है ना बहुत जगह कि थोड़ा फैसला माँ बाप लेते हैं, थोड़ा भाई बहन लेते हैं, थोड़ा चाचा चाची लेते हैं, जिस वजह से तकलीफ हो जाती है। भाई बहन देख रहे हो, बहन बहन लेती है आधा फैसला, माँ बाप भी ले रहे थे, जिस वजह से मान नहीं रहे थे ना बहन ना माँ बाप। अच्छा ऐसी बात है, इसने कभी ना भाई भाभी से नहीं कि भाई भाभी तो बेटी मानते थे, लेकिन कभी भी नहीं, क्योंकि Sharmili ji जो है भाई उन्हीं से करी। भाई भाई तो खिलाफ ही था ऐसी बातों की भाई वो जो निकम्मा शादी का पैसा तुमसे ले रहा है वो क्या ही कर पाएगा, क्या ही उखाड़ पाएगा जिंदगी में। भाई तो सख्त खिलाफ थे शादी का, और होना भी, क्योंकि कोई एक निकम्मे लड़के से क्यों अपनी बहन या बेटी की शादी करवाना चाहेगा, है ना। फ्रेंड्स निकम्मा मत बोलो, बहुत अच्छे लायक थे, हमें इज्जत दिलवाई है, हमें पैसे थोड़े देते इज्जत मिल जाती है। तो फ्रेंड्स रिचार्ज भी कराते थे, इज्जत भी दिलवाई, निकम्मा मत बोलो, अकेले कमाने वाले हैं, समझा करो ना फ्रेंड्स, पापी पेट का सवाल है। ओके फ्रेंड्स, टाटू।